एश्वरया और अविशेक की जोडी बी टाउन की फेमस जोडी है। एश्वरया और अविशेक की शादी को करीब 17 साल हो गए है। चलिए एश्वरया की वेडिंग लुप की कुछ और खास बाते आपको बताते हैं। एश्वरया एकदम प्यॉर साउथ इंडियन ब्रैडल बनी थी। उन्होंने प्यॉर गोल्ड से बनी गोल्डन कांजी वरम साडी पहनी थी। जिसे उनकी खास दोस्त वा फेमस डिजाइनर नीता लुल्ला ने ही डिजाइन किया था। रिपोर्ट की माने तो उनकी इस कांजी वरम साडी को प्यॉर सिल्क से बनाय गया था। जिसके बॉर्डर पर सोने की तारों का काम किया था। साथी, बलाउज और साडी पर लगे क्रिस्टल दुनिया के सबसे महंगी क्रिस्टल बेचने वाली कमपनी सुआरोव स्की से लिये गए थे। उस समय में ही इस साडी की कीमत 75 लाग रुपे थी। उस जमाने में एश्वर्या एकलोती एक्ट्रस थी जिसने इतनी महंगी साडी पहनी थी। कई दिनों तक एश्वर्या की साडी लंबे समय तक टॉक आफ दा टाउन बनी रही थी। अगर आप नहीं जानते तो बता दें कि एश्वर्या राय साउथ इंडियन है। इसलिए सिर्फ साडी ही नहीं बलकि उनका पूरा गेट भी साउथ इंडियन था। साडी से लेकर हेयर स्टाइल और यहां तक की गहने भी पूरी तरह से साउथ इंडियन ब्राइडल लुक दे रही थे। एश्वर्या ने 22 केरेट गोल्ड पहने थे जिस पर बेश कीमती हीरे और स्टोन्स लगे थे। यहां तक की बालों में भी एश्वर्या ने फूलों के साथ सोने की पिंस लगाई थे। एश्वर्या ने सिर्फ से लेकर पैर तक कई किलो सोना पहना था। प्रेडिशनल लंबी गजरी वाली चोटी में सोने के आभूचन लगे थे। माथा पटी और चोकर वारानी हार एकदम उनकी गोल्डन साड़ी से मैच खा रहे थे। एश्वर्या की इंगेजमेंट रिंग और मंगल सूत्र भी बेहद खास थे। उनकी 53 कैरिट डायमंड की रिंग करीब 50 लाख रुपे की थी और 3 डायमंड मंगल सूत 45 लाख रुपे का बताया गया था। लेकिन शादी के करीब 4 साल बाद एश्वर्या ने अपना गोल्ड का डबल लेयर का लंबा और डायमंड पेंडिट वाला मंगल सूत्र सिंगल लेयर करवा कर छोटा करवा लिया था। वहीं अभिशेग भी अपनी वेडिंग पर कम नहीं लग रही थी। उन्होंने डिजाइनर अबू जानी संदीप होसला की शेरवानी और कलियों वाला सहरा सजाय था। जो काफी सुर्ख्यों में रहा था। आपको एश्वरया की वेडिंग लुक कैसी लगी हमें जरूर बताएं।